जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे पास में काफ़ी दिनों से, काफ़ी दिन के काफ़ी महीनों से दोस्तों आप सभी के कमेंट्स आ रहे थे कि सर आप केवल इंडियन आर्मी की ही तैयारी क्यों कराते हैं, Indian navy, air force, SSC GD या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जैसे कि पुलिस के एग्जाम्स या फिर अदर डिफेंस के एग्जाम्स जो होते हैं, आप सभी के लिए क्यों क्वेश्चन और उनके जो एग्जाम के पेपर्स होते हैं उनको सॉल्व क्यों नहीं कराते। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो क्वेश्चन मैं कराता हूं ये केवल ऐसा नहीं है कि इंडियन आर्मी के एग्जाम में ही आते हैं, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन आपके सभी डिफेंस फोर्सेस यानी कि जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। तो आज से दोस्तों ये सभी एग्जाम्स के लिए क्वेश्चंस मैं सेलेक्ट करके लेकर आऊँगा और ऐसा नहीं है कि आज के बाद में ये जो क्वेश्चन मैं कराऊंगा ये आर्मी या फिर एयरफोर्स के एग्जाम में नहीं आएंगे, ठीक है। आप जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं, किसी भी डिफेंस फोर्सेस की, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, सभी एग्जाम्स के लिए के लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों हमारा, botanical name of mango is, आम का वनस्पतिक नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो आम का जो वनस्पतिक नाम होता है दोस्तों यानी कि बॉटनिकल नेम, उसका है मैंगीफेरा इंडिका, यानी कि मैंगीफेरा इंडिका जो है वो आम का बॉटनिकल नेम है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, which Indian scientist known as missile man of India, किस भारतीय वैज्ञानिक को भारत का मिसाइल मैन कहा जाता है? तो दोस्तों डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जो कि भारत के पूर्व प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं यानी कि राष्ट्रपति, तो इनके लिए कहा जाता था मिसाइल मैन ऑफ इंडिया। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है हमारा question number three. Question number three है दोस्तों, the discovery of India book written by, discovery of India पुस्तक के लेखक कौन है या फिर डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई, ठीक है। क्वेश्चन कैसे भी घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो दोस्तों डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक लिखी गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। दोस्तों आप चाहें किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी डिफेंस फोर्सेस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये सभी क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अभी चलते हैं question number four, which temple is known as black pagoda, किस मंदिर को ब्लैक पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों सूर्य मंदिर, सन टेम्पल, जो कि कोणार्क उड़ीसा में स्थित है, इसके लिए ब्लैक पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा।
आप देख सकते हैं दोस्तों ये सभी क्वेश्चन जो है वो air force, navy, army, RPF, SSC GD के अंतर्गत आने वाली सभी फोर्सेस जैसे कि सीआरपीएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, एसएसबी, सीआईएसएफ और सभी स्टेट्स के पुलिस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर जीके से क्वेश्चन आएगा तो आपका इन्हीं क्वेश्चंस में से जो है वो पूछा जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं दोस्तों। Who established the slave dynasty? गुलाम वंश की स्थापना किसने की? तो दोस्तों गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी, जल्दी से कमेंट करके अभी बता दीजिए। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का जो है वो सही आंसर होगा, कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। दोस्तों आप देखते हैं कि मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेता हूं, फटाफट आपका जो है वो क्वेश्चन हल कराता रहता हूं। तो आपकी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि वीडियो को देखने के बाद में दोस्तों के साथ में शेयर जरूर किया करें, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसके द्वारा दिया गया था? You give me blood I will give you freedom, ठीक है, you give me blood I will give you freedom slogan was given by. तो दोस्तों ये जो स्लोगन है, जो नारा है, वो दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं आज के अगला क्वेश्चन की तरफ जो कि है क्वेश्चन नंबर सेवन। और क्वेश्चन नंबर सेवन दोस्तों काफ़ी हटके है और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, fundamental rights are mentioned in which part of the constitution, ठीक है, मौलिक अधिकारों का सम, मौलिक अधिकारों का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? तो दोस्तों पार्ट थर्ड यानी कि भाग तीन में जो है वो मौलिक अधिकारों का जो है वो उल्लेख किया गया है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं दोस्तों। आठ नंबर क्वेश्चन है हमारा, लोधी वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ठीक है, तो बहलोल लोधी, बहलोल लोधी के द्वारा जो है वो लोधी वंश की स्थापना की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर ऑप्शन ए होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन। और क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, अकबरनामा किसके द्वारा लिखा गया? अकबरनामा रिटन बाई। तो दोस्तों अबुल फजल ने जो है वो अकबरनामा लिखा था, ठीक है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों हमारा, which of the following gas is known is also known as laughing gas, ठीक है, निम्नलिखित में से किस गैस को हंसाने वाली गैस के नाम से भी जाना जाता है? ठीक है, तो दोस्तों नाइट्रस ऑक्साइड, इसका जो सूत्र होता है वो है आपका केमिकल फार्मूला एन टू ओ, ठीक है। तो नाइट्रस ऑक्साइड जो गैस होती है इसके लिए लाफिंग गैस के नाम से भी जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन।
मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके सभी एग्जाम्स जो आने वाले हैं उनमें ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, क्योंकि दोस्तों कुछ क्वेश्चन ट्रेंडिंग टॉपिक से भी आते हैं और मोस्ट इंपोर्टेंट ट्रेंडिंग टॉपिक इस समय क्या है वो आपके सामने है, ठीक है। तो the first case of COVID nineteen reported by which city, COVID nineteen का पहला मामला किस शहर द्वारा रिपोर्ट किया गया? तो दोस्तों आप सभी को पता है कि चीन के द्वारा, यानी कि चीन में जो है वो कोविड नाइन्टीन सबसे पहले पाया गया था। अभी यहाँ पर ऑप्शंस में चीन के जो है वो दो शहर दिए गए हैं, देख सकते हैं आप, बीजिंग और वुहान, ठीक है। अगर आपने दोस्तों थोड़ा सा भी दिमाग लगा के पढ़ा होगा तो आप इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो कोविड नाइन्टीन का जो पहला मामला जिस शहर से रिपोर्ट किया गया था वो था दोस्तों वुहान, चीन, ठीक है। यानी कि आप इस तरह से भी कह सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन की शुरुआत कहाँ से हुई, वुहान से हुई थी, ठीक है, जो कि चीन का एक शहर है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। तो विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है दोस्तों महाभारत, और ये लिखा गया था वेद व्यास के द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूं, बहुत ज़्यादा ड्यूटी से बहुत मुश्किल से टाइम निकालता हूं। आप सभी को पता है कि मैं इंडियन आर्मी में हूं, तो दोस्तों बहुत मुश्किल से मैं टाइम निकाल पाता हूं, जिस जो आपके लिए वीडियो में अच्छे अच्छे जो है वो क्वेश्चन सेलेक्ट करके लेकर आता हूं। तो वीडियो को पूरा देखा करें और अगर वीडियो अच्छी लगा करें तो वीडियो को दोस्तों दोस्तों के साथ में शेयर जरूर किया करें, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, which is the most sugar cane producing state, सबसे अधिक गन्ना उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? सबसे अधिक गन्ना उत्पादन करने वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, और इसीलिए इसे चीनी का कटोरा भी कहा जाता है, ठीक है। तो चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है? उत्तर प्रदेश के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fourteen, who founded the Ramakrishna Mission, Ramakrishna Mission की स्थापना किसने की? तो दोस्तों रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। तो आज की वीडियो का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है the oldest national park of India, ठीक है, भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो दोस्तों भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है वो कौन सा है? Jim Corbett. तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो जैसा कि मैंने आपसे कहा वीडियो को दोस्तों के साथ में शेयर जरूर किया करें। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।